Hello everyone, welcome to Easy Engineering. I, Professor Khaja Abulfaiz, welcomes you at this digital learning platform. आज हम लोग स्टडी करेंगे Case Hardening किसे कहते हैं और उसके डिटेल्स या टाइप्स कौन-कौन से हैं। Before starting our today session, let's have look on content slide. आज के सेशन में हम लोग स्टडी करेंगे Case Hardening का इंट्रोडक्शन, कि उसे किस तरह परफॉर्म किया जाता है, क्यों परफॉर्म करना होता है, रिक्वायरमेंट्स क्या हैं उसके, और उसके अलावा उसके टाइप्स भी कौन-कौन से हैं, ये भी आज हम लोग देखेंगे। Other than that subscribe to this channel, जहां आप लोगों को इंजीनियरिंग टॉपिक्स के एक्सप्लेनेशन प्रोवाइड किए जाते हैं, ppt के फॉर्म में नोट्स प्रोवाइड किए जाते हैं जो आप थ्योरेटिकल एग्जाम के लिए प्रेफर कर सकते हो, और उसके अलावा एक कॉम्प्लीमेंट्री ऑनलाइन टेस्ट भी है जिसकी लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दी हुई है, जो टोटली फ्री ऑफ कॉस्ट है, आप जाके उसे ट्राई कर सकते हो। तो आइए आज के टॉपिक की शुरुआत करते हैं इंट्रोडक्शन स्लाइड से। The slide indicates a large number of industrial components like cams, change or switch, shaft, drive worms, brake drums, gears, etc. required a hard wear resistant surface. It is also called as case, and soft core so that it is tough and shock resistance too. It means यहाँ पे क्या कहा गया है कि जनरली जो इंडस्ट्रियल कंपोनेंट्स होते हैं लाइक शाफ्ट्स हैं, ड्राइव वर्म्स हैं, गियर्स हैं, तो इनके लिए बेसिक रिक्वायरमेंट क्या होती है कि गियर, फॉर एग्जांपल हम यहाँ पे गियर के अंदर समझ लेते हैं कि गियर की जो टूथ प्रोफाइल है या फिर ये आउटर पेरीफेरी जो है ये हार्ड होना चाहिए। अब ये हार्ड क्यों होना चाहिए? क्योंकि जनरली टूथ जो होते हैं या फिर आउटर पेरीफेरी जो होती है गियर की, जनरली यही मैश होती है और इसी के बीच में फ्रिक्शन होता है या फिर वेयर, वेयर आउट होने के चांसेस इन टूथ के अंदर ज़्यादा होते हैं, ठीक है। तो अगर हमारा आउटर पेरीफेरी हार्ड रहेगा तो वो रेजिस्ट करेगा वेयर आउट होने को, मतलब वो वेयर आउट नहीं होगा, ठीक है। और जो शॉक्स आते हैं गियर ट्रांसमिशन के टाइम पे उसे भी वो सस्टेन कर लेगा। और उसके बाद दूसरा रिक्वायरमेंट क्या है कि इनर जो एरिया है या फिर कोर एरिया जो है, ये अंदर वाला एरिया, वो सॉफ्ट होना चाहिए, ठीक है। तो ये दो रिक्वायरमेंट्स है हमारे इंडस्ट्रियल कंपोनेंट्स के कि अंदर का एरिया सॉफ्ट होना चाहिए और आउटर पेरीफेरी हार्ड होना चाहिए, ठीक है। और इसीलिए जनरली हम लोग Case Hardening परफॉर्म करते हैं। Next point is no plain carbon steel and even alloy steel possess both the requirements, okay, hard surface and tough core to, to resist shock. Second reason क्या है कि प्लेन कार्बन स्टील भी हमें इस तरह की प्रॉपर्टीज़ नहीं देता है और ना ही अलॉय स्टील हमें इस तरह की प्रॉपर्टीज़ प्रोवाइड करता है, ठीक है। इसलिए भी हमें Case Hardening ये प्रोसेस करना होता है। फर्स्ट रीज़न क्या है कि हमारा जो बेसिक रिक्वायरमेंट है आउटर पेरीफेरी हार्ड चाहिए और इनर एरिया सॉफ्ट चाहिए, ठीक है। अच्छा, ये इनर एरिया अगर सॉफ्ट रहेगा तो क्या होगा, हमारा मटेरियल होगा tough. Toughness means the energy absorb before fracture, ठीक है। तो अगर हमारा इनर एरिया या फिर कोर एरिया अगर गियर का सॉफ्ट रहेगा तो हमारा गियर ज़्यादा एनर्जी एब्जॉर्ब कर सकेगा टूटने से पहले। It means हमारा गियर ज़्यादा देर तक लोड सस्टेन कर सकेगा, ठीक है। और अगर बाहर का एरिया हार्ड होगा तो जिससे क्या होगा, वेयर रेजिस्टेंस की प्रॉपर्टी वो शो करेगा। सेकंड रीजन क्या है कि प्लेन कार्बन स्टील में भी हमें इस तरह की प्रॉपर्टीज नहीं मिलते हैं और ना ही अलॉय स्टील में हमें इस तरह की प्रॉपर्टीज मिलते हैं, इसलिए हमें Case Hardening परफॉर्म करना होती है। Now next point is, it is noticed that steel containing 0.1% carbon is tough, whereas steel containing 0.8% carbon is very hard and brittle. Both these properties are combined by the case hardening process. यहाँ पे क्या गया, अ, बताया गया है कि 0.1% कार्बन होगा, यानी कार्बन परसेंटेज अगर कम होगा तो हमारा मटेरियल होगा टफ। टफ यानी ऑब्वियसली वो सॉफ्ट होगा, सॉफ्ट होगा तभी वो ज़्यादा एनर्जी एब्जॉर्ब करेगा टूटने से पहले। तो कार्बन का परसेंटेज कम है तो मटेरियल है सॉफ्ट, इसीलिए उसका टफनेस ज़्यादा है। और अगर कार्बन का परसेंटेज 0.8 होता है तो वो मटेरियल हो जाता है हार्ड और ब्रिटल, ठीक है। तो अगर हमें ये दोनों प्रॉपर्टीज एक ही मटेरियल के अंदर चाहिए तो हमें Case Hardening प्रोसेस परफॉर्म करना होती है। Next point is the heat treatment process of producing hard wear resistant carbon rich case और surface on tough and soft core of steel part, it is known as case hardening. Okay, तो ये एक जनरली डेफिनेशन के तौर पे आप लोग यूज कर सकते हैं। अगर दो मार्क्स के लिए आपको डेफिनेशन पूछा है तो आप ये फोर्थ नंबर वाला पॉइंट वहाँ पे लिख सकते हो कि the heat treatment process of producing a hard wear resistant carbon rich case on a tough and soft core of steel part, it is known as case hardening. यहाँ पे क्या बताया गया है कि ऐसा हीट ट्रीटमेंट प्रोसेस जिससे हम लोग हार्ड और वेयर रेजिस्टेंस केस बनाते हैं जिसके अंदर कार्बन का परसेंटेज ज़्यादा हो, ठीक है, और जिसका इनर एरिया सॉफ्ट हो। Soft core means inner area जो होगा वो सॉफ्ट होगा। तो ऐसे प्रोसेस को या फिर ऐसे हीट ट्रीटमेंट प्रोसेस को हम लोग कहेंगे case hardening process. For example फिगर के अंदर हम लोग देख लेते हैं कि इस डायग्राम के अंदर बताया गया है कि इसका जो आउटर एरिया है उसे हमने रेड हॉट किया है और उसे जनरली हमने हार्डन किया हुआ है। बट इनर सरफेस जो है या फिर इनर एरिया जो है या कोर एरिया जो है वो सॉफ्ट ही है, ठीक है। कोर एरिया सॉफ्ट होने की वजह से इसका टफनेस ज़्यादा है और हमने आउट आउटर पेरीफेरी पे हार्डनिंग या फिर हीट ट्रीटमेंट प्रोसेस करने की वजह से ये सरफेस हो जाएगा हार्ड। तो ऐसा हीट ट्रीटमेंट प्रोसेस जहाँ पे हम लोग सॉफ्ट कोर वाले मटेरियल पे या फिर स्टील प्लेट पे आउटर पेरीफेरी पे उसे हार्ड एंड वेयर रेजिस्टेंस बनाते हैं कार्बन का परसेंटेज बढ़ाकर, तो उसे हम लोग कहते हैं case hardening process. And the last point of this introduction part is low carbon steel is used for the case hardening process except in induction hardening where medium carbon steel और high carbon steel is used. तो यहाँ पे क्या बताया गया है कि जनरली हम लोग लो कार्बन स्टील के ऊपर ही Case Hardening प्रोसेस करते हैं। बस इंडक्शन हार्डनिंग ये जो टाइप है Case Hardening प्रोसेस का, इसके लिए हम लोग मीडियम कार्बन स्टील या फिर हाई कार्बन स्टील सेलेक्ट करेंगे। उसके अलावा जितने भी टाइप हैं Case Hardening के, उसके अंदर हम लोग लो कार्बन स्टील ही यूज करेंगे। सिर्फ इंडक्शन हार्डनिंग में मीडियम कार्बन स्टील या फिर हाई कार्बन स्टील यूज होता है। अगर आप लोगों को एग्जाम के अंदर इसके ऊपर नोट्स लिखने के लिए पूछा गया है तो आपको ये पाँच के पाँच पॉइंट एक जनरल डायग्राम बना के एक्सप्लेन करना होंगे। और अगर जनरली डेफिनेशन पूछता है इसके ऊपर, तो अगर डेफिनेशन पूछा है तो फोर्थ नंबर वाला पॉइंट आप वहाँ पे लिख सकते हो और साइड में एक जनरल डायग्राम अगर आप लोग बना दोगे तो आपके मार्क्स नहीं कटेंगे। Now here some types of case hardening process are listed. Very first is carburizing process or carburizing heat treatment. Second one cyaniding, third nitriding, fourth carbonitriding, fifth flame hardening and sixth induction hardening. तो यहाँ पे टोटल सिक्स टाइप्स दिए हुए हैं। तो जो ये ऊपर के फाइव है, ठीक है, कार्बोराइजिंग, साइनाइडिंग, नाइट्राइडिंग, कार्बोनाइट्राइडिंग और फ्लेम हार्डनिंग तक, तो ये फाइव की फाइव टाइप्स के अंदर हम लोग generally low carbon steel use करते हैं। और इंडक्शन हार्डनिंग के लिए हम लोग प्रेफर करते हैं मीडियम कार्बन स्टील या फिर हाई कार्बन स्टील। तो जनरली आप लोगों को अगर नोट लिखने के लिए पूछा है तो आपको इंट्रोडक्शन के पूरे पाँच पॉइंट एक जनरल डायग्राम के साथ और इसके ये छः टाइप लिस्ट करना होंगे, जिससे कि आपके मार्क्स नहीं कटेंगे।
So here we will end up our today session. आज के सेशन में हम लोगों ने Case Hardening प्रोसेस स्टडी किया कि इसका डेफिनेशन क्या है और वो कौन से रीज़न है कि जिसकी वजह से हमें Case Hardening प्रोसेस परफॉर्म करना होता है। उसके अलावा हम लोगों ने डिफरेंट टाइप्स देखे केस, Case Hardening प्रोसेस के और ये भी देखा कि कौन से वाले टाइप के लिए हमें कौन सा वाला मटेरियल चाहिए, मीन्स लो कार्बन स्टील हमें कब सेलेक्ट करना है और मीडियम कार्बन और हाई कार्बन स्टील के लिए हम लोगों को कौन सा वाला Case Hardening प्रोसेस प्रेफर करना है। अब इसकी जो छः टाइप्स हैं इसका एक्सप्लेनेशन हम लोग आने वाले सेशन में देखेंगे। इसके अलावा आज के सेशन में किसी को कोई पॉइंट ना समझा हो, कोई डिफिकल्टी हो, वो कमेंट सेक्शन में लिख के पूछ सकता है। So thank you, thanks for watching.